Students, welcome to the channel The Pharma Scholar. So आज के वीडियो में जैसे कि मैंने बताया था मेरी सीरीज़ चल रही थी जिसमें कि मैंने फार्माकोलॉजी के और आपके फार्मास्यूटिक्स के और लॉ एंड एथिक्स के कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करवाया था। आज उसी सीरीज़ का फार्मास्यूटिक्स का सेकंड वीडियो अपलोड कर रही हूँ जिसमें कि मैं MCQs मैंने कलेक्ट किए हैं size reduction and size separation से। ओके, सो क्वेश्चंस जो हैं जो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेड हैं या प्रिफर किए जा सकते हैं उन क्वेश्चंस को मैंने पुटअप किया है एंड कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स भी डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में दिया हुआ है। अगर आपको कोई डाउट लगेगा तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। क्वेश्चन है which of the following is importance of size reduction, यानी कि साइज रिडक्शन का इम्पॉर्टेंस क्या है, यानी कि इनमें से कौन सा पॉइंट है जो साइज रिडक्शन की इम्पोर्टेंस को शो करता है या क्यों इम्पोर्टेंट है size reduction. So option to increase the rate of solution, to get a uniform powder, to increase the rate of absorption of a drug and all of the above. हमें पता है, देखिए साइज रिडक्शन का मतलब क्या है कि हम किसी भी ड्रग को उसके फाइन पार्टिकल्स में रिड्यूस कर रहे हैं, राइट ना, उसी को हमने बोला साइज रिडक्शन। और ये साइज रिडक्शन क्यों करना है, अब मैं आपको एक एग्जांपल बताती हूँ कि मान लीजिए आप मार्केट से एक शक्कर के क्यूब्स लेकर के आए, राइट, एंड आप उन शक्कर के क्यूब्स को वाटर में डिज़ोल्व कर रहे हैं एंड एक तरफ आपने एक ग्लास स्पून में आपने एक चम्मच जो मार्केट में वाइट शुगर आती है आपने उसको डिज़ोल्व किया, तो डिज़ोल्व पहले कौन सा होगा, वो शुगर डिज़ोल्व होगी जो फाइन पार्टिकल में होगी बजाय कि जो क्यूब्स वाली शक्कर है उसके कंपैरिजन में। तो जिस सब्सटेंस का साइज जितना ज़्यादा कम होता है वो उतना ही ज़्यादा किसी सॉल्वेंट में अच्छे से मिक्स होती है। सो इसीलिए अगर हमें ड्रग का इफेक्ट ज़्यादा चाहिए या उसकी एफिकेसी ज़्यादा चाहिए या उसका एब्जॉर्प्शन ज़्यादा चाहिए तो हमें उस ड्रग के साइज़ को रिड्यूस करना पड़ेगा। अब आप टैबलेट लेते हैं तो tablet as it is blood में नहीं जाएगी जब तक कि वो वाटर में डिज़ोल्व होकर के हमारे स्टमक के एंजाइम्स में डिज़ोल्व नहीं होगी एंड डिज़ोल्व होने के बाद हमारे ब्लड में नहीं जाएगी। सो इसलिए ड्रग का पार्टिकल साइज रिड्यूस करना काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। सो इनमें से कौन सा पॉइंट बन रहा है? So to increase the rate of solution, to get a uniform powder, to increase the rate of absorption of a drug, all of the above. So भाई देखिए रेट ऑफ सॉल्यूशन हमारा तभी इंक्रीज होगा जब हमारा पार्टिकल साइज रिड्यूस्ड होगा। यूनिफॉर्म पाउडर हमारे हमें बनाना है, हम पार्टिकल के साइज को रिड्यूस इसीलिए करते हैं ताकि हम यूनिफॉर्म पाउडर बना सकें। To increase the rate of absorption of a drug, drug के एब्जॉर्प्शन को इंक्रीज करने के लिए भी हम साइज रिडक्शन करते हैं। सो इसमें से ये चारों ऑप्शंस जो हैं वो हमारे साइज रिडक्शन के लिए कंपैटिबल हैं। So the correct answer is D. Okay, Next, which factors not affecting size reduction. इनमें से कौन सा फैक्टर ऐसा है जो साइज रिडक्शन को अफेक्ट नहीं कर रहा है? Moisture content, material structure, levigation and ratio of feed size. यानी कि इनमें से कौन सा ऐसा फैक्टर है जिसकी वजह से साइज रिडक्शन के प्रोसेस में कोई भी अंतर नहीं आता है। फिर से देखिए, moisture content, material structure, levigation and ratio of feed size. अब करेक्ट आंसर पहले देखते हैं, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। Correct answer is C. C क्या है? लेविगेशन। हमें पता है कि लेविगेशन का मतलब क्या होता है। लेविगेशन का मतलब होता है कि हमने एक पाउडर लिया, उसका एक पेस्ट बनाया, ठीक है, या हमने कोई पाउडर लिया, उसका पेस्ट बनाया, पेस्ट बनाने के बाद then उसका साइज रिडक्शन कर रहे हैं एंड then उसमें हम साइज, उसके साइज को रिड्यूस कर रहे हैं। So levigation is the another process जिसमें हम अपने प्रोडक्ट का पेस्ट बना के एंड then उसको मोटार एंड पेसल में उसका थिक पेस्ट बना करके उसके साइज को रिड्यूस करते हैं। लेकिन इसमें से क्वेश्चन ये पूछा है which factors not affecting size reduction, कौन सा फैक्टर है जो साइज, साइज रिडक्शन को अफेक्ट नहीं कर रहा है। अब पहला अगर मैं देखूं तो पहला है मॉइस्चर कंटेंट। मॉइस्चर कंटेंट का मतलब क्या है कि अगर ड्रग हमारी जितनी ज़्यादा मॉइस्चर रहेगा उसमें उसका साइज रिडक्शन होने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। आप अगर, अ, सिंपल सा एग्जांपल लीजिए, आप कोई भी चीज़ का अगर साइज रिडक्शन कर रहे हैं एंड उसमें अगर वाटर कंटेंट है तो वो बहुत जल्दी उसका साइज, तो उसका आंसर is the levigation, ठीक है ना। Now come to the next question, which of the following is a method of size reduction. इसमें से कौन सा मेथड हमारा साइज रिडक्शन का मेथड है? पहला ऑप्शन है हमारा that is a compression, दूसरा ऑप्शन है सेंट्रीफ्यूगल, तीसरा ऑप्शन है सीविंग एंड फोर्थ ऑप्शन है एजिटेशन। सो इन चारों में से कौन सा मेथड हो सकता है हमारा साइज रिडक्शन का? अब आप देखेंगे तो जो कंप्रेशन है, कंप्रेशन का मतलब क्या होता है कि दो फोर्सेस के बीच में एक ऑब्जेक्ट को रखना एंड then उसको प्रेस कर देना, that is called the compression. Centrifugal का मतलब क्या होता है कि भाई हमारा जो सब्सटेंस है वो एक फोर्स के थ्रू वॉल की साइड में सेपरेट होता है, that is called the centrifugal force. Okay, sieving का मतलब क्या होता है कि भाई हम एक मेथड के थ्रू किसी भी सब्सटेंस को ऐसे शेक करते हैं जिसके थ्रू सब्सटेंस जो है वो सेपरेट होता है। And agitation it is also type of size separation method. So इन तीनों में से centrifugal, sieving and agitation, these three all are the method of size separation, while only the compression is the method of size reduction. Okay, so the correct answer is the Correct answer is the A, that compression is the method of size reduction. Rest of the methods are for the size separation. Okay. Next question is the roller mill act on the principle of cutting, compression, impact और attrition. सबसे पहले ये समझते हैं कि जो हमारी रोलर मिल है वो कैसे ही दिखती है या कैसे काम करती है। अगर आपने थोड़ा फार्मास्यूटिक्स में पढ़ा हो तो रोलर मिल हमारी चक्की जैसी होती है। चक्की का मतलब क्या होता है कि ये दो रोलर्स होते हैं सपोज, ठीक है ना, and these rollers are rotating on their axis and in rollers के बीच में जो भी हमारा सब्सटेंस होता है ना उसको फीड करते रहते हैं, जैसे चक्की में होता है ना, तो ये जो इसमें से एक रोलर जो होता है वो स्टैंड बाय होता है, लेकिन एक रोलर जो है वो मूव करता रहता है एंड जो भी हमारा सब्सटेंस है वो इससे कंप्रेस होता रहता है एंड then feed में जो है आपका वो कलेक्ट होता रहता है, ठीक है ना। ये तो ये मुँह लग रहा है। तो इस तरीके से जो हमारी रोलर मिल है वो एक कंप्रेशन फोर्स पे काम करती है, जिसमें दो रोलर्स होते हैं एंड उन रोलर्स के बीच में जो भी हमारा सब्सटेंस है, जो फीड है हमारा, उसको हम पुट करते हैं हॉपर्स के थ्रू एंड वो दोनों जो रॉड टाइप की होती हैं वो रॉड्स जो हमारी उस फोर्स, एक कंप्रेशन फोर्स के थ्रू उस सब्सटेंस को कंप्रेस करके एंड then जो हमारा आप बोल सकते हैं कलेक्टर है उसमें कलेक्ट करती हैं। So the roller mill act on the principle of compression. यहाँ पे कंप्रेशन की स्पेलिंग गलत हो गई है। बाकी कटिंग, इम्पैक्ट एंड आर्ट्रिशन ये हमारे तीनों इसके प्रिंसिपल नहीं है रोलर मिल के। Okay, next question, substance should not reduced in hammer mill. इनमें से कौन सा सब्सटेंस है जो Hammer Mill में जिसका साइज रिडक्शन नहीं हो सकता है? पहला है thermolabile substance, thermodegrade substance, abrasive substance या नन ऑफ the above. इन चारों में से कौन सा ऐसा सब्सटेंस है जिसको हम Hammer Mill में उसके साइज को रिड्यूस नहीं कर सकते हैं? Option thermolabile, thermodegrade, abrasive substance and none of the above. So the right answer is the thermolabile substance. Thermolabile substance का मतलब क्या है? ऑप्शन नंबर एक जो हमारा वो सही है, यानी कि थर्मोलेबाइल सब्सटेंस जो है उनको हम कभी भी Hammer Mill में उनके साइज को रिड्यूस नहीं कर सकते। अभी आगे चल के शायद अगर, अगर आपने नहीं देखा तो मैं आपको आगे चल के Hammer Mill का भी एक इमेज इसमें दिखाने वाली हूँ। सो Hammer Mill बेसिकली क्या करती है ना कि इसमें कुछ हैमर्स लगे रहते हैं, आप बोल सकते हैं सात या बारह हैमर्स लगे रहते हैं। अगर उन हैमर्स उन उन Hammer Mill में अगर हम थर्मोलेबाइल सब्सटेंस को पुट करेंगे उनके साइज़ को रिड्यूस करने के लिए, तो वो सब्सटेंस की प्रॉपर्टी चेंज हो जाएगी। अब पहले तो ये समझते हैं कि what are the thermolabile substance. Thermolabile substance ऐसे सब्सटेंस होते हैं जिनकी प्रॉपर्टी हीट की प्रेजेंस में चेंज हो सकती है, या फिर वो सब्सटेंस जो थोड़ी सी भी हीट मिलने पे उनकी प्रॉपर्टी चेंज हो जाएगी। एग्जाम्पल में जितनी भी हमारी क्रूड ड्रग्स हैं, या हम बोल सकते हैं मसाले हैं हमारे, ठीक है ना, तो मसाले ऐसे हैं कि अगर इनको हमने ऐसी Hammer Mill में रखा तो इनमें हीट पैदा होने की वजह से इनकी प्रॉपर्टी चेंज हो जाएगी, ठीक है ना, क्योंकि हीट की वजह से इनके अंदर एक रिएक्शंस जनरेट होंगी, कैटालिटिक रिएक्शन, जिसकी वजह से हो सकता है कि उस ड्रग की प्रॉपर्टी चेंज हो जाए। थर्मोलेबाइल सब्सटेंस का मतलब ही है कि ऐसे सब्सटेंस जो हीट मिलने पे अपनी प्रॉपर्टी को चेंज कर देते हैं। तो अगर ऐसे सब्सटेंस हैं जो हीट मिलने पे अपनी प्रॉपर्टी को चेंज कर देते हैं, उनको हम कभी भी Hammer Mill में उनके साइज को रिड्यूस नहीं करते, राइट ना। So thermolabile should not reduced in hammer mill. Okay, next question, in hammer mill and in disintegrator the size reduction is done by compression, impact, attrition and cutting. देखिए प्रिंसिपल क्या है, दोनों चीज़ मैंने एक साथ क्यों पूछा है, क्योंकि जो हमारी Hammer Mill है एंड डिसइंटीग्रेटर मिल है, ये दोनों का प्रिंसिपल सेम है, ठीक है ना, इसलिए इनका प्रिंसिपल पूछा है कि डिसइंटीग्रेटर मिल में जो साइज का रिडक्शन होता है वो किस प्रोसेस के थ्रू होता है। अगर आपको याद हो तो हमारे साइज रिडक्शन में कुछ बेसिक मिल हैं। सबसे पहले तो आती है हमारी कौन सी, लाइक रोलर मिल, ठीक है, जो सबसे बेसिक है, जो आटा की चक्की जैसी होती है। दूसरा Hammer Mill, तीसरा, Ball Mill, चौथा है डिसइंटीग्रेटर एंड पांचवा है fluid fluid fluidised energy mill, ठीक है ना। सो ये पांच मिल्स हैं हमारे साइज रिडक्शन में जो कि अलग-अलग प्रिंसिपल पे काम करती हैं। सो उसमें से hammer mill and disintegrator mill ये दोनों सेम प्रिंसिपल पे काम करते हैं, राइट। तो इसमें से कौन से प्रिंसिपल पे काम करेंगी, कंप्रेशन पे, इम्पैक्ट पे, आर्ट्रिशन पे या कटिंग पे। So the right answer is B. B मतलब इम्पैक्ट। अब इम्पैक्ट का मतलब क्या होता है पहले ये समझिए। कंप्रेशन का मतलब समझाती हूँ। कंप्रेशन का मतलब है कि मान लीजिए ये दो सब्सटेंस है एंड इसके बीच में हमने एक सब्सटेंस दिया एंड वो सब्सटेंस जो है दोनों के बीच के फोर्स की वजह से वो कंप्रेस हो गया, ठीक है, कंप्रेस होने की वजह से उसका साइज स्मॉल हो गया। इम्पैक्ट का मतलब है कि कोई सब्सटेंस है मान लीजिए एंड ये किसी सब्सटेंस से टकरा रहा है। मान लीजिए मैंने आपको बोला कि एक बॉल है, आप बॉल को ऐसे, या मिट्टी, मिट्टी का एक बॉल है, उस मिट्टी की बॉल को आप वॉल पे फेंकिए तो उससे क्या होगा कि वो मिट्टी का बॉल जब दीवार पे टकराएगा तो उसका साइज रिड्यूस हो जाएगा। तो इम्पैक्ट का मतलब ही होता है कि इसमें एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट जो कि स्टेशनरी है, जो कि रुका हुआ है, उससे टकराता है एंड उसका साइज जो है वो रिड्यूस हो जाता है, ठीक है ना।
आर्ट्रिशन का मतलब होता है कि इसमें दो मूविंग सब्सटेंस आपस में टकरा रहे हैं एंड then उनका पार्टिकल साइज रिड्यूस हो रहा है। इसमें एक, एक ही मूविंग पार्टिकल होगा हमारा सब्सटेंस, लेकिन आर्ट्रिशन में दो मूविंग पार्टिकल होंगे एंड ये जब आपस में टकराएँगे तो इनका साइज रिड्यूस होगा। एंड कटिंग का मतलब आपको पता ही है कि भाई शार्प ब्लेड्स होंगे, उसकी वजह से जो सब्सटेंस है उसके पार्टिकल साइज को रिड्यूस कर दिया जाएगा। सो, ये चारों जो प्रिंसिपल हैं ये अलग-अलग तरीके से काम करते हैं एंड इन्हीं चार प्रिंसिपल पे हमारा साइज, साइज रिडक्शन होता है। कंप्रेशन मतलब दो सब्सटेंस के बीच में हमारे सब्सटेंस को कंप्रेस कर दिया जाएगा, प्रेस कर दिया जाएगा। इम्पैक्ट का मतलब है कि इसमें एक, एक जो सब्सटेंस है वो स्टेशनरी रहेगा, यानी रुका रहेगा और हमारा सब्सटेंस उस स्टेशनरी सब्सटेंस से टकराएगा। जैसे मैंने आपको मिट्टी के बॉल का एग्जाम्पल दिया, ठीक है ना। आर्ट्रिशन का मतलब है कि इसमें दोनों सब्सटेंस यानी कि या तो हमारा सब्सटेंस जो हमारे पार्टिकल साइज है वो ही आपस में टकरा टकरा करके एंड उनके पार्टिकल साइज रिड्यूस्ड हो जाएँगे, तो इसी को बोलते हैं आर्ट्रिशन, ओके ना। एंड कटिंग मतलब भाई शार्प ब्लेड्स की वजह से उसका साइज रिड्यूस हो गया। So hammer mill and disintegrator mill इनमें से किस प्रिंसिपल पे काम करती है? करेक्ट आंसर is B, यानी कि इम्पैक्ट, ठीक है ना। अब इम्पैक्ट मैंने क्या बोला कि भाई एक सब्सटेंस दूसरे स्टेशनरी सब्सटेंस से टकराएगा, राइट ना। यहाँ पे देखिए मैंने हैमर मिल यहाँ पे रखी है एंड ये मैंने डिसइंटीग्रेटर मिल रखी है, ठीक है ना। हैमर मिल में क्या होता है कि ये जो सब्सटेंस है ये हम पोर कर रहे हैं, अब यहाँ पे ये सब्सटेंस इस हैमर से टकरा रहे हैं, ठीक है ना। एंड टकराने के बाद इनका जो ये देखिए आप, ये हैमर्स है ना, ये, ये हैमर्स रोटेट करते रहते हैं, रोटेट करते रहते हैं, ठीक है ना, अपने एंगल पे 360 डिग्री एंगल पे रोटेट करते रहते हैं। एंड इनसे जो हमारा पार्टिकल साइज टकराता है, ठीक है, तो उसकी वजह से उसका पार्टिकल साइज स्मॉल हो जाता है। इसके शाफ्ट से जब टकराएगा तो उसका पार्टिकल साइज स्मॉल हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसी को बोलते हैं इम्पैक्ट। सेम वैसे ही जो हमारा डिसइंटीग्रेटर होता है, डिसइंटीग्रेटर में भी हमारे यहाँ पे ये शाफ्ट लगे रहते हैं एंड यहाँ पे हमने अपने सब्सटेंस को दिया और ये जो हमारा डिसइंटीग्रेटर है इसमें से ये जो हैमर टाइप के हैं ये भी मूव करते रहते हैं एंड इनसे हमारा सब्सटेंस टकराता है एंड then हमारे सब्सटेंस को यहाँ से, यहाँ से कलेक्ट कर लिया जाता है, इधर से यहाँ से, ठीक है ना। सो ये दोनों ही सब्सटेंस, ये दोनों ही मिल जो हमारी इम्पैक्ट पे काम करती हैं। किस पे काम करती हैं? इम्पैक्ट पे। हैमर मिल और disintegrator mill, they both act on the principle of impact. Okay, now come to the next. Fluid energy mill works on the principle of.
देखिए मैं आपको सिंपली एक बात बताऊं कि ये जो है ना एनर्जी मिल्स हैं या ये जो आपके Ball Mills हैं, ये बहुत अच्छा, अगर आपको इनका प्रिंसिपल समझ में आ गया तो आप इनके कंस्ट्रक्शन, इनका वर्किंग, इनका यूज़ बहुत इजीली समझ जाएंगे, ठीक है ना। और ये बहुत इजीली तरीके से इनका जो मैकेनिज़्म है वो है, और बहुत अच्छा मैकेनिज़्म है। आपको एक बार में अगर अच्छे से पढ़ लिया आपने तो समझ में आ जाएगा। And fluid energy mill, ball mill, roller mill और आपकी Hammer Mill, डिसइंटीग्रेटर, ये सब तो पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी उतना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हाँ, अगर आपको लगता है कि इसमें से किसी एक टॉपिक पे, या अगर आप चाहते हैं कि मैं वीडियोस बनाऊं, फार्मास्यूटिक्स के भी वीडियोस बनाऊं, तो मैं आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं उस पर वीडियोस बनाना शुरू करूँगी, ठीक है ना। So fluid energy mill works on the principle of fluid का मतलब ही क्या है, यानी कि ऐसे सब्सटेंस जो फ्लूइड फॉर्म में होते हैं एंड उनके अंदर हम साइज का रिडक्शन करते हैं, उसी को हम बोल रहे हैं Fluid Energy Mill, राइट ना। अब ये यहाँ पे Fluid Energy Mill काम करती है किस प्रिंसिपल पे, कंप्रेशन पे, इम्पैक्ट पे, क्रशिंग पे, आर्ट्रेशन या इम्पैक्ट पे। So correct answer is D. यहाँ पे दो चीज़ें हैं, ठीक है ना। मैंने आपको बोला कि जो हमारी Fluid Energy Mill जो आर्ट्रिशन है, आर्ट्रिशन का मतलब है कि दो सब्सटेंस आपस में टकराएंगे, दैट इज द आर्ट्रिशन। और इम्पैक्ट का मतलब है कि इसमें हमारा सब्सटेंस ही किसी एक स्टेशनरी सब्सटेंस से टकराएगा, that is called the impact, ठीक है ना। तो Fluid Energy Mill बेसिकली ऐसे सब्सटेंस जो बहुत फाइन पार्टिकल्स हमको जिसमें चाहिए, जैसे कि आपका लैक्टोज पाउडर आता है, जो मिल्क पाउडर आता है, तो ऐसे सब्सटेंस का जो साइज रिडक्शन है ना वो Fluid Energy Mill में ही होता है। So attrition and impact is the principle of Fluid Energy Mill. Okay, next देखिए यहाँ पे ना मैंने एक चार्ट पेस्ट किया है, ये आपकी बुक आर एम मेहता से ही मैंने यहाँ पे पेस्ट किया है। इस चार्ट को आप थोड़ा सा अगर समझ जाएंगे तो आप बहुत सारी चीज़ों का क्लू आपको आइडिया आ जाएगा। यहाँ पे जितनी भी मील्स हमारी साइज रिडक्शन में यूज़ हुई हैं वो सब किस प्रिंसिपल पे काम करती हैं, उन मिल का नाम क्या है, प्रिंसिपल क्या है, ठीक है ना। जो प्रोडक्ट का साइज़ है वो कितना साइज़ छोटा कर देती हैं, किन के लिए यूज़ किया जाता है एंड किसके लिए यूज़ नहीं किया। तो this is the very important chart, right ना। इससे आपको सारे जितने भी यूजेस हैं, प्रिंसिपल है, वो सब आपको इससे क्लियर होगा। जैसे कि कटर मिल, कटर कटर मतलब उस, it means उसमें ब्लेड्स होंगे, तो किस प्रिंसिपल पे काम करेगी, कटिंग पे, ठीक है ना। अब हम कट किसको करते हैं, ऐसे सब्सटेंस जैसे कि मान लीजिए वेजिटेबल ड्रग्स हैं, ठीक है, तो वेजिटेबल ड्रग्स को हम कटिंग के थ्रू ही हमारा साइज रिडक्शन करता है। मान लीजिए कोई घास है, ठीक है, तो घास को या कोई ऐसा प्लांट है, आप उसको कंप्रेस नहीं कर सकते, राइट ना, जब तक कि आपको उसको ऑयल नहीं निकालना है। तो ऐसे सब्सटेंस का साइज रिडक्शन हम कटिंग मिल के थ्रू करते हैं, ठीक है। एंड इस कटिंग मिल में हम फ्राइबल मटेरियल्स को यूज़ नहीं करते। फ्राइबल मटेरियल मतलब जो बहुत कांटेक्ट में आते ही चकनाचूर हो जाते हैं, ठीक है, टूट जाते हैं, तो ऐसे सब्सटेंस को हम कटिंग मिल में यूज़ नहीं करते। नेक्स्ट आता है हमारा रोलर मिल, राइट ना। अब रोलर मिल हमारे किस प्रिंसिपल पे काम कर रही है? यहाँ पे कंप्रेशन, जिसमें मैंने बोला कि दो चीज़, दो जैसे कि दो सब्सटेंस आपस में एक फोर्स लगा कर उस सब्सटेंस को प्रेस कर देंगे, that is called compression, ठीक है ना। सो यहाँ पे हमारे जो सॉफ्ट मटेरियल्स हैं उनको ही हम रोलर मिल के थ्रू उनके साइज को रिड्यूस करते हैं, लेकिन जो एब्रेसिव मटेरियल्स हैं उनको हम रोलर मिल के थ्रू उनके साइज को रिड्यूस नहीं करते। नेक्स्ट आता है hammer mill. Okay, hammer mill act on the principle of impact, okay ना। इम्पैक्ट का मतलब क्या, मैंने बताया कि सब्सटेंस, ऐसा मूविंग सब्सटेंस किसी स्टेशनरी सब्सटेंस से जाके टकराएगा, that is called the impact. और ये जो Hammer Mill है हमारी सारी तरह की ड्रग्स को हम इसमें इसके साइज के उसके साइज को रिड्यूस कर सकते हैं। सिर्फ एब्रेसिव मटेरियल्स हैं उनको हम स्टिक उसके, उसके साइज को रिड्यूस हम नहीं कर सकते। नेक्स्ट आता है डिसइंटीग्रेटर। डिसइंटीग्रेटर का मतलब क्या है, यानी कि जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया, ये किस प्रिंसिपल पे काम करता है, इम्पैक्ट पे, राइट ना। तो इसमें सारी ऑलमोस्ट हमारी जितनी भी हार्ड ड्रग्स हैं ना, उन सब के साइज़ को हम इसमें रिड्यूस कर सकते हैं, लेकिन जो सॉफ्ट एंड स्टिकी सब्सटेंस हैं उनके साइज़ को रिड्यूस नहीं कर सकते, ओके ना। नेक्स्ट आता है हमारा Ball Mill. Ball Mill हमारा किस प्री बहुत फेमस, इसका इसका प्रिंसिपल बहुत इंपॉर्टेंट है। Ball Mill हमारी आर्ट्रिशन एंड इम्पैक्ट दोनों पे काम करती है। What is the attrition, what is the impact? Impact का मतलब है कि सब्सटेंस मूविंग है एंड स्टेशनरी चीज़ से टकरा रहा है, एंड आर्ट्रिशन का मतलब है कि वो दोनों सब्सटेंस आपस में भी टकरा रहे हैं, जिसकी वजह से उनका साइज रिड्यूस हो रहा है। तो Ball Mill में क्या होता है कि सब्सटेंस बॉल से भी टकराता है एंड आपस में भी टकरा करके उनके साइज का रिडक्शन होता है, इसी को बोलते हैं आर्ट्रिशन। सो इसमें हमारी जितनी भी ब्रिटल ड्रग्स हैं, जैसे बहुत इजीली जो टूट जाती हैं, उन सब्सटेंस का साइज को रिड्यूस किया जाता है, ठीक है ना। किसमें यूज़ नहीं किया जाएगा, जो सॉफ्ट है, क्योंकि वो स्टिक हो जाएंगे उसमें, है ना, इसलिए सॉफ्ट मटेरियल्स को हम उसमें स्टिक नहीं करेंगे। फिर आता है हमारा Fluid Energy Mill.
Fluid energy mill हमारी किस प्रिंसिपल पे काम करती है? आर्ट्रिशन एंड इम्पैक्ट। इसमें हमारे जितने भी जो normally hard and friable substance हैं उनके साइज़ को रिड्यूस किया जाता है, स्टिकी मटेरियल्स के सब्सटेंस को रिड्यूस नहीं किया जाता है। नेक्स्ट एज रनर मिल, ये भी हमारी क्रशिंग एंड शियरिंग पे काम करती है एंड इसमें ऑलमोस्ट सारी ड्रग्स को हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन स्टिकी सब्सटेंस के साइज़ को रिड्यूस नहीं करते हैं, ठीक है ना। सो ये जो चार्ट है this is a very important, please go through with this. आपको इससे बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, बहुत सारे क्वेश्चंस आप इससे सॉल्व कर पाएंगे। Okay, this is the extract of your size reduction कि किस प्रिंसिपल पे है, कौन सा सब्सटेंस कर सकते हैं, कितने टाइप की मिल्स हैं, ये सारा आपको इससे समझ में आ जाएगा। Next question, the efficiency of a ball mill is maximum at, ठीक है ना। Ball Mill आप सबने देखी है, ठीक है। अब ये जो Ball Mill की एफिशिएंसी है ये किस स्पीड पे सबसे ज़्यादा होती है? Low speed, medium speed, high speed और नन ऑफ the above, ठीक है ना। इसके लिए पहले मैं आप लोगों को वो इमेज दिखाती हूँ Ball Mill की। सो, देखिए यहाँ पे इमेज है जिसमें कि Ball Mill में किस तरीके से रोटेशन होता है वो दिखाया गया है। अगर Ball Mill एक लो स्पीड से रोटेट करेगी, राइट ना, उसके अंदर जो बॉल्स हैं, जो स्टील की जो बॉल्स हैं, अगर वो एक लो स्पीड से रोटेट करेगी तो वो बॉल्स जो हैं वो एक दूसरे के ऊपर रोल्स ही होंगे एंड उनसे बहुत ज़्यादा स्पीड ना होने की वजह से उसमें साइज रिडक्शन नहीं होगा, ठीक है ना। फिर लेकिन अगर हम Ball Mill को बहुत हाई स्पीड से रोटेट करते हैं तो हाई स्पीड से रोटेट करने की वजह से क्या होगा कि जितनी भी बॉल्स हैं वो वॉल के पास जा कर के एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के थ्रू वो सारी बॉल्स वॉल्स में जा कर के इकट्ठा हो जाएंगी एंड जो मटेरियल है वो बीच में ही रह जाएगा एंड उसका साइज रिडक्शन नहीं होगा। सो करेक्ट स्पीड is एक मॉडरेशन की स्पीड लेनी है जिसमें कि होना एक्चुअली क्या है कि जो हमारा पार्टिकल साइज है, जो भी हमारा सब्सटेंस है, वो इस तरीके से होना चाहिए कि जो बॉल्स हैं वो 45 डिग्री के एंगल से स्लैंग डाउन या टिल्ट डाउन होकर के दूसरे पे रोल होकर के गिरें, जिसकी वजह से साइज का रिडक्शन हो। सो, जो करेक्ट uh, स्पीड है that is a moderation speed, जिसमें कि जो बॉल बॉल्स हैं एक मॉडरेट स्पीड के थ्रू एक 45 डिग्री के एंगल से गिरनी चाहिए ऊपर से नीचे, ताकि उन्हीं के बीच में साइज का रिडक्शन हो and this can cause the better size reduction into the ball mill. So the correct speed is the moderation speed. यहाँ पे देखिए मैंने एक्सप्लेन भी किया है इसको।
कि हाई स्पीड से क्या होगा, at high speeds the ball will be thrown out to the walls by centrifugal force. High speed रहेगा तो जो बॉल्स हैं वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के थ्रू वॉल्स में जा करके, अ, हो जाएँगे एंड कोई भी ग्राइंडिंग नहीं होगी। अगर हम बहुत लो स्पीड रखते हैं तो जो बॉल्स हैं वो एक दूसरे के ऊपर बहुत स्लाइटली स्लाइड होंगी एंड कोई भी साइज का रिडक्शन नहीं होगा क्योंकि उनकी स्पीड ही बहुत कम है, वो एक दूसरे के ऊपर रोल कर पा रही हैं बस। बट अगर हम उसी, अ, Ball Mill को एक मॉडरेट, एक मॉडरेट स्पीड से अगर रोटेट करें तो उसकी वजह से क्या होगा, जो बॉल्स हैं which results the balls and carried almost all the top of the mill and वो ब-, मिल की टॉप से रोल होंगी एंड जिसकी वजह से मैक्सिमम साइज रिडक्शन होगा। So this is the basic principle of the ball mill. Okay, so the right answer is the medium speed, यानी कि राइट आंसर क्या है आपका, B. Next question, this question is from the size separation. अभी तक मैंने जो क्वेश्चन कवर किए वो आपके साइज रिडक्शन से थे, लेकिन ये क्वेश्चन आपका size_separation से, ओके ना। So moderately coarse powder pass through sieve number, right. So जो मॉडरेटली कोर्स पाउडर होता है वो सीव नंबर, कौन से सीव नंबर से पास होता है? Sieve number 10, sieve number 10, sieve number 22, sieve number 44 and sieve number 85। So किस सीव नंबर से हमारा ये कोर्स पाउडर पास होगा? So the right answer is, अब पहले मैंने यहाँ पे आंसर तो दिया है कि करेक्ट आंसर इज बी, यानी कि जो आपका सीव नंबर 22 है उससे हमारे कोर्स पाउडर पास हो जाएँगे। लेकिन यहाँ पे मैंने एक चार्ट फिर से लगाया है। कितने ग्रेड्स ऑफ पाउडर होते हैं? 5। पहला होता है कोर्स पाउडर, ठीक है ना, कोर्स पाउडर। दूसरा होता है मॉडरेटली कोर्स पाउडर, तीसरा होता है मॉडरेटली फाइन पाउडर, फोर्थ होता है फाइन पाउडर एंड फिफ्थ होता है वेरी फाइन पाउडर। ये 5 ग्रेड ऑफ पाउडर्स होते हैं। इन 5 ग्रेड ऑफ पाउडर्स का एक क्राइटेरिया है कि भाई इनको हम इसलिए ग्रेड में लाएँगे कि इनका हम स्टैंडर्ड रखेंगे। स्टैंडर्ड क्या कि अगर ये पाउडर हमारा इस नंबर की सीव से पास हो जाता है तो हम इसको इस कैटेगरी में रखेंगे, ठीक है ना। जैसे कि अगर मैंने आपको थोड़ी देर पहले एग्जांपल दिया था कि एक शुगर क्यूब ले आइए बड़ी सी शक्कर वाली, एंड शुगर का जो वाइट शुगर मार्केट में मिलती है, तो आप उसमें से कैसे बोल रहे हैं कि वो जो है वो बड़ी वाली वो, अ, उसका साइज़ बिग है एंड जो स्मॉल, जो वाइट शुगर उसका साइज़ स्मॉल है, क्योंकि आपने क्राइटेरिया फिक्स किया है कि भाई अगर ये जो स्मॉल शुगर साइज़ है वो आपका इस सीव से पास हो जा रहा है इसलिए साइ-, साइज़ उसका स्मॉल है, लेकिन उसके क्यूब्स बड़े हैं एंड वो सीव से पास नहीं हो रही है इसलिए उसके, उसको हमने बिग, अ, शुगर में रखा है, ठीक है ना। तो सेम वैसे ही यहाँ पे जो हमारे पाउडर्स हैं इनके कुछ ग्रेडिंग्स लिखी गई हैं, ठीक है ना। जैसे कि अगर हमारा जो कोर्स पाउडर है वो 10 नंबर की सीव से पास हो जाता है, ठीक है, that is a coarse powder, ठीक है।
अब एक और चीज़ है यहाँ पे कि ये जो कोर्स पाउडर है इसका forty percent forty four number की सीव से पास नहीं होना चाहिए। सॉरी, इसका, अ, इसका forty percent forty four number की सीव से पास होना कि एटलीस्ट इसके फोर्टी परसेंट जो पार्ट है इसके फोर्टी फोर नंबर की सीव से भी पास होना चाहिए, तभी हम इसको कोर्स पाउडर बोलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आता है moderately coarse powder. Moderately coarse powder मतलब क्या है कि भाई इसका पार्टिकल ये ट्वेंटी टू नंबर की सीव से पास हो जानी चाहिए एंड इसके फोर्टी परसेंट सब्सटेंस जो है वो सिक्सटी नंबर की सीव से पास हो जानी चाहिए, ठीक है ना। ये सब सीव नंबर्स हैं। फिर आता है मॉडरेटली फाइन पाउडर जो कि फोर्टी फोर नंबर की सीव से पास होगा तभी हम उसको मानेंगे एंड उसका फोर्टी परसेंट एट्टी फाइव नंबर की सीव से पास होगा तभी हम उसको मॉडरेटली फाइन पाउडर मानेंगे, ठीक है ना। फिर आता है हमारा फाइन पाउडर। फाइन पाउडर मतलब जो एट्टी फाइव नंबर की सीव से पास होगा that is a fine powder, and जो वेरी फाइन पाउडर है that is a one twenty degree one twenty sieve से अगर पास होगा तो वो हमारा वेरी फाइन पाउडर है। Okay, so these are the some grades of powder and जिसके लिए एक पर्टिकुलर नंबर ऑफ सीव्स है कि भाई हम इनको इसी ग्रेड में तब मानेंगे जब ये हमारी जो सब्सटेंस है इस पर्टिकुलर नंबर ऑफ सीव्स के इस, अ, मैश से पास हो जाएँगे, ओके ना। Next question, which grade of powder pass through one twenty sieve number. अभी मैंने आपको बताया जस्ट, सो ये क्वेश्चन आप लोग बताएँगे, coarse powder, fine powder, very fine powder या फाइन पाउडर, इसमें से कौन सा पाउडर है जो वन ट्वेंटी सीव नंबर से पास हो जाएगा, ठीक है। Correct answer is, correct answer is C. The cyclone separator separates solids from fluids on the principle of sedimentation, centrifugal force, density and none of the above. इसमें से जो हमारा साइक्लोन सेपरेटर है वो किस प्रिंसिपल पे काम करता है? साइक्लोन सेपरेटर है मतलब कि जैसे साइक्लोन होता है ना, सेम वैसे ही है। साइक्लोन क्या करता है कि उसका फोर्स क्या लगता है कि सेंटर में लगने की वजह से जितने भी ऑब्जेक्ट हैं वो बाहर की तरफ जाते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो फोर्स लगेगा that is the centrifugal force. Okay, so the correct answer is the B. जो साइक्लोन सेपरेटर है वो सब size separation on the basis of centrifugal force करता है। देखिए अगर मैं इन सबको बहुत डिटेल में एक्सप्लेन करने लगूंगी तो हम एमसीक्यूज सॉल्व ज़्यादा नहीं कर पाएंगे, लेकिन अगर आपको चाहते हैं कि मैं इन टॉपिक्स पे या इन, अ, जो मिल्स हैं या फिर ये जो वर्किंग्स हैं इनकी वर्किंग अगर आपको समझ में नहीं आई है, ठीक है, तो आप मुझे कमेंट में बताइए, मैं उन पे फिर वीडियो अलग से बनाऊंगी कि जो Ball Mill है कैसे काम करती है, साइक्लोन सेपरेटर है, राइट ना।
Next question, elutriation method of size separation is based on the principle of high and low density in descending order, particle size and shape of powder. Elutriation method क्या होता है भाई? इल्यूट्रेशन मेथड मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि इसमें डेंसिटी के बेसिस पे साइज को हमने सेपरेट कर लिया, ठीक है। अब क्या करते हैं कि उसको वाटर में मिला लेते हैं, ठीक है। यानी कि मान लीजिए कि हमारे हमें साइज सेपरेट करना है किसी लिक्विड से, तो क्या करेंगे कि उस, उस लिक्विड को थोड़ा देर स्टैंड बाय मोड पे रख देंगे, कि उसको रख देंगे किसी भी मेजरिंग सिलेंडर में, एंड then उसमें से जो हमारे हैवी सब्सटेंस होंगे वो नीचे सेटल डाउन हो जाएँगे एंड जो आपके लो डेंसिटी के सब्सटेंस होंगे वो ऊपर सस्पेंडेड रहेंगे। तो इस तरीके से हम जो ऊपर हमारे लो डेंसिटी के सब्सटेंस हैं उनको रिमूव आउट कर लेंगे एंड हाई डेंसिटी के जो हैं हमारे वो नीचे रह जाएँगे। So this is the method of size separation which act on the principle of high and low density. Okay, correct answer is the A. ये कुछ क्वेश्चंस थे from the topic of size reduction and size separation. Okay, next video में हम डिस्कस करेंगे फार्माकोग्नोसी रिलेटेड, ठीक है, या फिर अगर आपको किसी ऐसे टॉपिक पे चाहते हैं वीडियो जो आपको समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछना। ओके, तब तक के लिए thank you so much for the watching and please channel को सब्सक्राइब करिए। अगर आपको वीडियो समझ में आता है, आप वीडियो देखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। Thank you so much.